Hello friends, welcome to the channel LearnWithVY और मैं हूं विकास यादव। और आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं कि सोशल इंस्टीट्यूशन क्या होता है, कि व्हाट इज सोशल इंस्टीट्यूशन। इसके साथ साथ हम इसकी डेफिनेशन, एलिमेंट्स और कैरेक्टरिस्टिक्स भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं हम अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इंस्टीट्यूशन क्या होता है। इंस्टीट्यूशन वर्ड सुनकर हम हमेशा स्कूल, कॉलेज को इमेजिन कर लेते हैं और ये सोचते हैं कि ये एक बिल्डिंग है, पर ऐसा नहीं है। इंस्टीट्यूशन का मतलब ये नहीं होता कि वो कोई एक बिल्डिंग है, ठीक है। तो जो ये है हमारा सोशल इंस्टीट्यूशन, इसे समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि इंस्टीट्यूशन क्या होता है और सोशल वर्ड का मतलब क्या होता है, ठीक है। तभी हम जान पाएंगे कि सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, क्यों डेवलप किया गया और इसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि इंस्टीट्यूशन क्या होता है। तो इंस्टीट्यूशन क्या है? इंस्टीट्यूशन एक ऐसा चीज़ है जो वर्क होता है, जो वर्क करता है कुछ रूल्स के तहत। Institution is something that works according to rules और जो कि स्टेबलाइज्ड होगा और एटलीस्ट कम से कम ये एक्नॉलेज होगा बाय लॉ। तो ये है इंस्टीट्यूशन कि इंस्टीट्यूशन क्या है, जहाँ पे कुछ रूल्स के तहत वो काम करते हैं, वो एक्नॉलेज किए गए होंगे लॉ के द्वारा। अब देखते हैं कि सोशल वर्ड का मतलब क्या होता है। तो सोशल वर्ड से आपको सबसे पहले ये क्या होगा कि ये रिले-, आपको दिमाग में आता है कि ये रिलेट कर रही किससे, सोसाइटी से, और साथ ही साथ वो एक्टिविटीज़ से जहाँ पे हम एक पीपल दूसरे पीपल से मिलते हैं और साथ में रहते हैं एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में। तो सोशल वर्ड से आपको समझ आना चाहिए कि ये रिलेटिंग टू सोसाइटी है और relating to activities in which one people meet with other people and live together in organised manner, ठीक है। चलिए इसे और अच्छे से समझते हैं कि सोसाइटी क्या है। सोसाइटी क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ इंडिविजुअल है। मान लीजिए इस घेरे को मैं मान लेता हूँ कि ये सोसाइटी है और इसमें क्या है, बहुत सारे इंडिविजुअल है। तो सोसाइटी क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ इंडिविजुअल है, ठीक है। और यहाँ पे हर इंडिविजुअल ने अपना एक प्लेस सोसाइटी में पाया हुआ है, ये ऑक्यूपाई कर रहे हैं एक प्लेस। अब देखिए कि ये इंडिविजुअल का अपना, हर एक इंडिविजुअल का अपना एक स्टेटस होगा, रोल्स होगा जो उसे परफॉर्म करना होगा, और सबसे ज़रूरी उसका कुछ नीड्स होगा जिसे वो फुलफिल करना चाहता है। ये हर एक इंडिविजुअल का होगा। अब क्या हो रहा है कि ये जो नीड्स है, जो वेरियस नीड्स है, वो हम अकेले ऑक्यूपाई नहीं कर सकते, मतलब सॉरी ऑक्यूपाई नहीं, इसे हम अकेले पा नहीं सकते। तो इसी नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए क्या हो रहा है कि हम एक कस्टमरी वे में एक सोसाइटी में जो कि कंट्रोल बाय नॉर्म्स है, ठीक है, कुछ रूल्स के तहत जो है उसमें हम रह रहे हैं ताकि हमारा जो बेसिक नीड्स है वो फुलफिल हो सके। तो ये क्या है, इसीलिए हम कहते हैं कि जो पार्टिसिपेशन ऑफ पीपल हो रहा है क्या चीज़ के लिए, ताकि वो अपना वेरियस नीड्स को फुलफिल कर सके, वही क्या कर रहे हैं, वही डेवलप कर रहे हैं सोशल इंस्टीट्यूशन। सोशल इंस्टीट्यूशन जैसे फैमिली हो गया, रिलीजन हो गया, एजुकेशन हो गया, इकोनॉमी हो गया, गवर्नमेंट हो गया, ये सारे चीज़ क्या हो रहा है कि ये सोशल इंस्टीट्यूशन डेवलप कर रहे हैं ताकि हमारा जो बेसिक नीड्स है वो फुलफिल हो। इसे हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में क्या लिखा हुआ है कि social institution have been created by man. सही बात है, मैंने अभी बताया था कि ये हम इंडिविजुअल ही मिलकर बनाते हैं।
किससे? सोशल रिलेशनशिप्स इन सोसाइटी से। टू मीट, क्या करने के लिए बनाते हैं? टू मीट बेसिक नीड्स, ठीक है। और इसमें कुछ लॉ एंड ऑर्डर होता है, कुछ clearly defined decision making and authority rules होते हैं जिसके तहत ही हम अपने वेरियस बेसिक नीड्स को फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो एक इंपॉर्टेंट ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो कि ऑक्यूपाई कर रही है, जो ऑर्गेनाइज कर रही है हमारे लाइफ को और इसमें एक कंटिन्यूटी प्रदान कर रही है, ठीक है। और ये फॉर्म कैसे हो रही है? बाय ग्रुप एक्टिविटीज़, जो कि कंट्रोल्ड बाय किससे? इंटरलेटेड सेट ऑफ नॉर्म्स। तो जो सोशल इंस्टीट्यूशन है वो थियोरेटिकली सुनने में लग रहा है कि ये बहुत सिंपल है, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इसमें इंटीग्रेटेड ऑफ सोशल नॉर्म्स है, क्योंकि अलग अलग जगह पे आप देखेंगे कि अलग अलग तरह के लोग रहते हैं, उनके अलग अलग नॉर्म्स होते हैं, ठीक है। इसके साथ यहाँ जो लिखा हुआ है कि there are many revolution and variation in the society but it is safe from damaging shocks. इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये है हमारे देश में या कहीं पे भी हमारे सोसाइटी में बहुत सारे रिवोल्यूशन हुए, बहुत सारे वेरिएशन आए सोसाइटी में, लेकिन ये अभी तक इससे सेफ है। जैसे कि मान लीजिए फैमिली, फैमिली जो है वो ऐसा नहीं कि ये आज का कंसेप्ट है, ये जब से ह्यूमन का एवोल्यूशन हुआ है तब से ये फैमिली का कंसेप्ट आते जा रहा है। इसमें बहुत सारे चेंजेस आए, जैसे बहुत फॉर्म्स आए कि न्यूक्लियर फैमिली का कंसेप्ट आ गया, जॉइंट फैमिली का कंसेप्ट आ गया, लेकिन आज भी फैमिली का कंसेप्ट अवेलेबल है। तो वही है कि बहुत सारे रिवोल्यूशन आए लेकिन ये उसे डैमेज नहीं कर पाए, और ये जो हमारा सोशल इंस्टीट्यूशन है जो कंट्रोल किया गया है नॉर्म्स के द्वारा, ये उसे बचा रहा है। अब चलिए देखते हैं आगे कि ये सोशल इंस्टीट्यूशन जो है ये सिर्फ हमें प्रोवाइड नहीं कर रहा है कि ये हमें सिर्फ एक सोशल स्ट्रक्चर प्रोवाइड नहीं कर रहा है, ठीक है, ये साथ साथ हमें अटैच कर रहा है individual by fulfilling their basic needs. ये ऐसा नहीं कि सोशल इंस्टीट्यूशन बस एक ढांचा तैयार कर लिया कि हाँ हो गया अब आप यहाँ रहिए, ये साथ ही साथ हाँ एक इंसान को दूसरे इंसान से अटैच भी कर रहा है ताकि उनका जो बेसिक नीड्स है वो फुलफिल हो सके। मेनली अगर हम देखें तो मेनली जो ह्यूमन बींग्स है वो थ्री काइंड्स ऑफ नीड्स है जो वो फुलफिल करना चाहते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ह्यूमन बींग्स कोई एनिमल्स नहीं है जो सिर्फ डिपेंडेंट होंगे कंप्लीशन ऑफ बायोलॉजिकल नीड्स के लिए, ठीक है, कि ऐसा नहीं कि वो सिर्फ बायोलॉजिकल नीड्स फुलफिल करने के लिए। हम ह्यूमन बींग्स को क्या बोलते हैं? सोशल एनिमल्स, ये एरिस्टोटल के द्वारा बोला गया था। और ये क्या हो रहा है, इसी कारण से हम थ्री काइंड्स ऑफ नीड्स पे फुलफिल करने के लिए सोशल इंस्टीट्यूशन में रह रहे हैं। पहला बायोजेनिक नीड्स, जो हमारा जैसे हंगर हो गया, ठीक है, थर्स्ट हो गया, स्लीप हो गया, सेक्स हो गया, ये सारे चीज़ को बायोजेनिक नीड्स फुलफिल कर रहा है। सोशियोलॉजिक नीड्स क्या कर रहा है, जो हमें वेल्थ की ज़रूरत है, फेम की ज़रूरत है, ठीक है, ऑनर की ज़रूरत है, प्रेस्टीज की ज़रूरत है, ये हमारी सोशियोजेनिक नीड्स हो गई। हमारी साइको साइकोजेनिक नीड्स क्या है, हमारी साइकोजेनिक नीड्स है कि हमें लव चाहिए, अटेंशन चाहिए, बिलोंगिंगनेस चाहिए। इसके साथ साथ और भी अलग तरह के नीड्स है, हेल्थ केयर नीड्स है, इकोनॉमिक नीड्स है, गवर्नमेंट नीड्स है, रिलीजन नीड्स है। ये सारे नीड्स को फुलफिल करने के लिए हम एक इंस्टीट्यूशन में आते हैं, ठीक है। तो यही सब है कि जो हमें All of this needs make him turn towards attachment with institution. और यही सब है कि जो हमें इंस्टीट्यूशन से अटैच करता है और स्टेबिलिटी भी देता है कि एग्जिस्टेंस ऑफ इंस्टीट्यूशन जरूरी है। तो ये था सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है। अब मुझे लगता है कि आपको सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है वो समझ आ गया होगा। अब चलिए इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं जो कि बहुत सारे ग्रेट स्कॉलर्स के द्वारा दी गई है। तो सबसे पहले हम देखते हैं मैकाइवर एंड पेज ने क्या है, क्या कहा है। उन्होंने कहा है कि institution is an organised way of doing something. ये क्या है, एक ऑर्गेनाइज्ड वे है। इसका मतलब समझते हैं जैसे कि इंस्टीट्यूशन है उसमें एक सेट ऑफ फॉर्मल, रेगुलर और एक स्टेबलाइज प्रोसीजर होगा, कैरेक्टरिस्टिक्स होगा ग्रुप का, नंबर ऑफ ग्रुप्स होगा जो एक फंक्शन परफॉर्म कर रहे होंगे विद इन ए सोसाइटी। तो ये क्या हो रहा है कि एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हम सब कुछ काम कर रहे होंगे। तो यही कहा है मैकाइवर एंड पेज ने। अब आते हैं मेलिनोस्की ने क्या कहा है कि मेलिनोस्की ने कहा है कि इंस्टीट्यूशन क्या है, एक ग्रुप ऑफ पीपल है यूनाइटेड बाय कॉमन इंटरेस्ट। ये मैंने पहले भी बताया कि एक ग्रुप ऑफ पीपल जब यूनाइट हो रहे हैं कॉमन इंटरेस्ट में तो वो सोशल इंस्टीट्यूशन बना रहे हैं। वो इंडाउड विद मटेरियल इक्विपमेंट है। सही है कि जो हमें नीड्स फुलफिल कर उससे हम बहुत सारे मटेरियल इक्विपमेंट्स भी हैं हमारे साथ जिसकी मदद से हम अपने नीड्स फुलफिल कर रहे हैं। हम फॉलो कर रहे हैं रूल्स ऑफ ट्रेडिशन और कंट्रीब्यूट कर रहे हैं work of culture as a whole. पूरा तरह से हम उस रूल्स को फॉलो करते हुए कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ताकि हमारा नीड्स फुलफिल हो सके। अब देखते हैं कि बर्ट्रेंड द्वारा क्या किया गया। तो बर्ट्रेंड ने कहा कि institution are system of social relationship for meeting various felt human needs. ये तो वही सेम बात फिर से कही गई है कि इंस्टीट्यूशन क्या है, एक सिस्टम है सोशल रिलेशनशिप का जो हम बना रहे हैं ताकि हमारा जो नीड्स है वो फुलफिल हो सके। रॉबर्टसन ने क्या कहा है कि इंस्टीट्यूशन एक क्लस्टर ऑफ वैल्यूज है, norms, status and rules and group है that develop around a basic social needs. इन्होंने क्या किया कि जो हमारा एक बेसिक सोशल नीड्स है उसको फुलफिल करने के लिए हमने एक स्टेबल क्लस्टर बनाया हुआ है, क्या चीज़ का, वैल्यूज़ का, कुछ नॉर्म्स है, कुछ स्टेटस, कुछ रोल्स और कुछ ग्रुप ऑफ पीपल का। ठीक है, ये रॉबर्टसन ने कहा। किंगले डेविस ने क्या कहा कि a set of interaction of folkways, mores and laws built around one or more function is defined as institution. इसका मतलब क्या है, ओवरऑल अगर हम देखें तो सबने वही कहा कि इंस्टीट्यूशन क्या है कि जिसमें हम एक साथ रह रहे हैं ताकि हमारा कुछ बेसिक नीड्स फुलफिल हो सके और वो कुछ कंट्रोल हो रहे हैं किस रूल्स नॉर्म्स के द्वारा। ठीक है, तो ये है ओवरऑल। अगर मैं शॉर्ट समरी बोलूँ कि सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है तो वो आपके सामने है कि सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, एक ग्रुप ऑफ पीपल है united by common interest. Common interest है जिसके कारण वो ग्रुप ऑफ पीपल एक साथ आ रहे हैं, उनके पास अपना मटेरियल रिसोर्सेस है जिससे वो फुलफिल कर सके अपने बेसिक नीड्स को। उनका कुछ नॉर्म्स है, कुछ रूल्स है जिसके तहत ही उन रूल्स को फॉलो करते ही हुए ही वो वहाँ रह रहे हैं ताकि उनका जो सोशल नीड्स है वो फुलफिल हो सके। तो ये है पूरा पूरी सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है। अब देखते हैं कि कुछ बेसिक सोशल इंस्टीट्यूशन कि कौन कौन से हमारे बेसिक सोशल इंस्टीट्यूशन है। ठीक है, तो जो बेसिक Social institution है वो कौन कौन से है? पहला है फैमिली, फिर एजुकेशन, फिर इकोनॉमी, फिर गवर्नमेंट, फिर रिलीजन। इसके साथ साथ आपके पास बहुत है, जैसे मीडिया है, हेल्थ है और भी अलग है, लेकिन ये जो पांच बेसिक Social institution है ये आपको हर जगह पाए जाएंगे और ये हमारे कोई ना कोई नीड्स को फुलफिल कर रहे हैं। जैसे कि अगर हम फैमिली देखें तो फैमिली जो है हमारे बायोलॉजिकल नीड्स लाइक सेक्स, ठीक है, साइकोलॉजिकल नीड्स जो हमारे लव, अटेंशन है, ये चीज़ को फुलफिल कर रहा है। एजुकेशन क्या कर रहा है? एजुकेशन हमारा एनहेंस कर रहा है, एनहेंस नॉलेज और स्किल्स को, नॉलेज और स्किल्स को एनहेंस करने में एजुकेशन जो Social institution है वो हेल्प कर रहा है। उसके बाद इकोनॉमी। अब हो गया कि फैमिली ने तो हमारा biological needs, social needs fulfil कर रहा है, एजुकेशन हमारे नॉलेज को एनहेंस कर रहा है, स्किल को डेवलप कर रहा है। अब आता है इकोनॉमी, हमें वेल्थ की ज़रूरत है, हमें ऑनर की ज़रूरत है, प्रेस्टीज की ज़रूरत है, ठीक है, ताकि हम अपने नीड्स को फुलफिल कर सकें, तो वो इकोनॉमी इंस्टीट्यूशन फुलफिल कर रहा है। गवर्नमेंट क्या कर रहा है, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि इसके साथ साथ हमें ज़रूरत है कि कोई हमारे लिए कुछ लॉ बनाए जो हम सबको एक साथ लेकर चले ताकि स्टेबिलिटी रहे सोसाइटी में। और क्या होगा क्या कि कुछ लॉज बने, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर हो, ये कहाँ से फुलफिल हो रही है? ये गवर्नमेंट से। तो ये भी एक ज़रूरी Social institution है। अब आते हैं रिलीजन। रिलीजन क्या है कि रिलीजन भी एक इंपॉर्टेंट Social institution है कि ये सेल्फ जो स्पिरिचुअल रिलीफ है वो हमें प्रदान कर रहा है, ठीक है। ये क्या कर रहा है? स्पिरिचुअल रिलीफ दे रहा है और ये साथ ही साथ स्पिरिचुअल रिलीफ, ठीक है, और यही है जो हमें गाइड भी कर रहा है कि हम एज ए ह्यूमन बीइंग कैसे रहें, ठीक है। तो जितने भी इंस्टीट्यूशन है वो हमेशा दो टाइप का फंक्शन परफॉर्म करते हैं। कोई भी इंस्टीट्यूशन जो है Social institution, वो एक प्राइमरी फंक्शन रहता है उसका और एक सेकेंडरी फंक्शन, ठीक है। ये प्राइमरी फंक्शन को हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट फंक्शन जो होता है, ठीक है, और ये हो गया इनडायरेक्ट, ठीक है। इनडायरेक्ट मीन्स ये हिडन है, ठीक है। जैसे कि मैंने फैमिली का मान लो हम एग्जांपल देते हैं, तो फैमिली क्या है? फैमिली से आपको ये समझ आ रहा है कि जहाँ पे दो लोग आते हैं, मैरिज होती है, बायोलॉजिकल रिप्रोडक्शन सेक्सुअल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे हम फिर हमारा वंश बढ़ाते हैं। तो फैमिली का प्राइमरी जो काम है ये हम समझते हैं ये है। इसके साथ साथ इसमें कुछ हिडन भी है कि फैमिली ही में हमारा एजुकेशन होता है, जो सबसे पहला एजुकेशन मिलता है हमें वो हमें फैमिली में ही मिलता है। तो इससे आपको समझ आएगा कि हर का कोई एक प्राइमरी फंक्शन है और साथ साथ एक सेकेंडरी फंक्शन है जो हिडन है और वो काम कर रहा है। अब चलिए इसे पॉइंट वाइज डिस्कस कर लेते हैं इन पांचों को ब्रीफ में कि फैमिली क्या है। फैमिली एक स्मॉलेस्ट और ओल्डेस्ट Social institution है। ये सही बात है, ये सबसे स्मॉलेस्ट या इसे आप बोल सकते हैं ये सबसे छोटा Social institution है और सबसे इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। ये प्राइमरी है और यूनिवर्सल इन नेचर है। यूनिवर्सल इन नेचर है, जैसे कि मैंने बताया था कि फैमिली एंशिएंट टाइम से प्रिवेल कर रहा है जब से ह्यूमन सिविलाइजेशन आया है और ये आज तक चल रहा है। प्राइमरी क्यों है? क्योंकि सबसे पहला किसी भी इंडिविजुअल का जो पहला सोशलाइजेशन है वो कहाँ पे होता है? वो होता है आपके फैमिली में। और ये इसका काम क्या है, डिटरमाइंस किनशिप। किनशिप मतलब कि हम किस तरह से रिलेटेड है, बाय ब्लड रिलेटेड है या बाय मैरिज हम बहुत दिन से टाई होते हैं, तो ये किनशिप। किनशिप पर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आप चाहे तो प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। तो ये रही फैमिली, ठीक है। अब आते हैं एजुकेशन। एजुकेशन क्या है, ये रेस्पॉन्सिबल फॉर है systematic transmission of knowledge, skill and cultural values within a family of organised structure. Education में मैंने जैसे कहा था कि जो हमारा नॉलेज है और स्किल्स है उसे इन्हेंस करने में काम होता है, जो कल्चरल वैल्यूज है उसे ट्रांसमिट करने में होता है, क्योंकि एजुकेशन में बहुत तरह के लोग एक साथ आते हैं और इसमें क्या होता है कि अलग अलग कल्चर की ट्रांसमिशन होती है, ठीक है। और इनका एक फॉर्मली ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर होता है हर एजुकेशन। फिर आता है इकोनॉमी। मैंने बताया था कि इकोनॉमी हमें क्या करता है, हमें पैसे की भी ज़रूरत है, ऑनर की भी ज़रूरत है, फेम की भी ज़रूरत है, वो फुलफिल करता है इकोनॉमी। तो ये क्या करता है, ये मेंटेनेंस करता है सोसाइटी में through production and consumption of goods, ठीक है। जो प्रोडक्शन ऑफ, जो हमें गुड्स की भी तो ज़रूरत है, नहीं तो प्रोडक्शन और कंजम्पशन नहीं होगा गुड्स का, तो हम जिएंगे कैसे, ठीक है। तो ये कहाँ से फुलफिल हो रहा है, ये इकोनॉमी से फुलफिल हो रहा है। गवर्नमेंट, अब मैंने बताया था कि गवर्नमेंट भी ज़रूरत है क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूट करेगी पावर में और अथॉरिटी देगी ताकि जो हमारा जो सोशल ऑर्डर है वो मेंटेन हो सके, और ये साथ ही साथ हमें सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी भी प्रोवाइड करेगी सोसाइटी में। फिर आते हैं रिलीजन। रिलीजन मतलब क्या होता है कि ये यूनिफाइड सिस्टम ऑफ बिलीफ्स है जिसमें कुछ सिंबल्स और रिचुअल्स होते हैं, और ये क्या करते हैं, ये गाइड करते हैं ह्यूमन बिहेवियर को और उनके लाइफ को एक मीनिंग देते हैं, और साथ ही साथ ये एक बहुत सारे पीपल को यूनाइट भी करते हैं। तो क्या बोला था मैंने कि रिलीजन से क्या होता है, ये हमें गाइड करते हैं एज ए ह्यूमन बीइंग और साथ ही साथ हमें स्पिरिचुअल रिलीफ भी देते हैं, ठीक है। तो ये है हमारे पांच बेसिक Social institution. अब इसमें देखिए कि जितने भी इंस्टीट्यूशन है उसमें कुछ प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है, कुछ सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो सारे चीज़ है। जैसे प्राइमरी में अगर मैं देख लूँ फैमिली, फैमिली का प्राइमरी इंस्टीट्यूशन क्या है कि वो किनशिप डेवलप करे। इसी का सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन में देखेंगे जो इससे डिराइव्ड हुआ है तो वो क्या क्या है, मैरिज है, ठीक है, डाइवोर्स है, मोनोगेमी, पोलोगेमी, ठीक है, ये सब है। मैं इसे फैमिली को एक अलग वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूंगा, ठीक है। एजुकेशन में देखा कि एजुकेशन का काम क्या है, अगर एज ए प्राइमरी इंस्टीट्यूशन देखें तो वो क्या कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है नॉलेज को। और उसी का सेकेंडरी एजुकेशन, सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन कौन कौन सा है, जैसे स्कूल हो गए, कॉलेज हो गए और यूनिवर्सिटी हो गए, ठीक है। इकोनॉमी के जो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन कौन कौन से हो गए, जैसे ट्रेडिंग हो गया, बैंकिंग हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, क्रेडिट हो गया, ये सारे उसके सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन है। अगर हम गवर्नमेंट के देखें तो गवर्नमेंट की सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन क्या है कि गवर्नमेंट का तो काम है कि वो सोशल ऑर्डर ये बनाए रखे, सिक्योरिटी प्रदान कर रहा है, स्टेबिलिटी प्रदान कर रहा है, लेकिन इसमें भी बहुत फॉर्म है जो सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन बन रहे हैं, जैसे डेमोक्रेसी, कहीं पे ऑटोक्रेसी है, कहीं पे डेमोक्रेसी है, फिर इंटरेस्ट ग्रुप है, पार्टी सिस्टम है, ये सारे क्या हो गए, सेकेंडरी इंस्टीट्यूशन। रिलीजन क्या है, रिलीजन का काम क्या है कि हमें गाइड करे as a human being and spiritual life, ये as a primary institution. As a secondary institution इसमें क्या क्या गए कि इसमें टेंपल है, चर्च है, बहुत सारे टोटम है, टैबू है, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन है, बहुत अलग अलग रिलीजन में अलग अलग बिलीफ है। तो ये हो गए हमारे बेसिक Social institution, ठीक है। अब चलिए हम देखते हैं कि Social institution की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। तो सबसे पहला क्या है कि ये एक stable position and permanent structure है। तो ये बात सही है कि ये एक परमानेंट नेचर है। जैसे कि मान लीजिए फैमिली में एक हस्बैंड होती है, वाइफ होती है, चिल्ड्रन होती है, वो उसके फॉर्मुलेट कर रही है कि आइडेंटिटी को, ठीक है। और ये मैंने बताया कि ये एग्जिस्ट कर रही स्टेबल पोजीशन है, परमानेंट है, क्योंकि ये एग्जिस्ट कर रही है एंशिएंट टाइम से, और बहुत सारे चेंजेस के बाद भी इसमें कोई चेंज नहीं आया, फैमिली अभी भी है, ठीक है। दूसरा, fulfil specific needs and goals. मैंने बताया था कि Social institution हम लोग में आते हैं ताकि हमारे जो स्पेसिफिक नीड्स है, कुछ गोल्स है, उसे हम फुलफिल कर सकें। तो ये क्या है, Social institution एक सोर्स ऑफ कंप्लीशन है स्पेसिफिक नीड्स एंड ऑब्जेक्टिव्स का, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशन क्या कर रहे हैं, वो हमें स्पिरिचुअल पीस दे रहे हैं, सोशल सिक्योरिटी दे रहे हैं, इंटीग्रिटी दे रहे हैं। तो ये क्या हो रहा है कि कुछ नीड्स और गोल्स को फुलफिल कर रहे हैं। थर्ड है कि एक स्पेसिफिक रिलेशन पैटर्न है इसमें, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं कि Social institution क्या है, मैंने बताया था कि ये कलेक्शन है जिसमें कुछ सोशल वैल्यूज़ है, कुछ नॉर्म्स है, स्टेटस है, रोल है और कस्टम है, ठीक है। और इसी बिहाफ में हम रिलेशनशिप स्टेबलाइज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि फैमिली जो है वो एग्जिस्टेंस में आती है मैरिज से, ठीक है, फॉर कंजुनल रिलेशन किसके किसके बीच में, हस्बैंड और वाइफ के बीच में, ठीक है। तो ये एक स्पेसिफिक रिलेशन पैटर्न है कि फैमिली ऐसे नहीं कि बिना मैरिज के दो हस्बैंड और वाइफ मिले फिर बच्चे हो, ये ना हो तो फैमिली कैसे बनेगी। तो एक स्पेसिफिक रिलेशन पैटर्न है इसमें, ठीक है। फोर्थ है परमानेंट बिहेवियर पैटर्न, ठीक है, कि Social institution में बिहेवियर फिक्स्ड है और इंडिविजुअल जो है वो इस चीज़ से एकस्टम्ड है। कि क्या हो रहा है कि यही काम से हो रहा है कि कुछ भी इसमें चेंजेस आते हैं जो हमारे सोसाइटी में, जो लगता है हमें कि ये इसे डैमेज प्रोवाइड कर सकते हैं, तो इसका जो परमानेंट बिहेवियर पैटर्न है यही उसे रोकता है, ठीक है। क्योंकि वो सोचते हैं कि अगर ये चेंज आ जाए तो उनके स्टेबिलिटी में डिक्रीज हो जाएगी, म्यूचुअल रेस्पेक्ट में डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह के कोई भी चेंजेस जो उनके बिहेवियर पैटर्न को अटैक करे, इसीलिए सोसाइटी जो रूल्स है उससे वो हेजिटेट ही नहीं करते हैं कि वो जाके उन पर अटैक कर सके और रोके कि कुछ डैमेज ना हो। फिफ्थ है टेंड टू बी इंटरडिपेंडेंट। ये सब जानते हैं कि Social institution में हम डिपेंड करते हैं एक दूसरे से और एक म्यूचुअल कोएग्जिस्टेंस रहता है। जैसे कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में स्पिरिचुअल रिलीफ, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन क्या कर रही है, सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रही है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रही है। तो क्या हो रहा है कि हम सोसाइटी में इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे पे, ठीक है।
उसके बाद क्या है, सिक्स नंबर है ट्रांसमीटर ऑफ सोशल हेरिटेज, ठीक है। तो सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, एक ग्रेट कंजर्वर्स और ट्रांसमीटर है, किसका, सोशल हेरिटेज का, ठीक है, कि यही इंडिविजुअल है जहाँ पे हम लोग अपना बेसिक वैल्यू ऑफ लाइफ सीखते हैं, ठीक है। सेवन नंबर क्या है कि डेफिनेट ट्रेडिशन है, कि हर इंस्टीट्यूशन का एक डेफिनेट ट्रेडिशन होता है जो कि ओरली पास किया गया होगा या रिटर्न फॉर्म में होगा, ठीक है। और ये क्या कर रहे हैं, ये tradition refer to purpose, attitude and behaviour of the members. और इसी जो अलग-अलग ट्रेडिशन है उसी से हम क्या हो रहा है कि हमारा पर्पस, एटीट्यूड और बिहेवियर जो है मेंबर्स का वो क्लियरली डिफाइन हो रहा है, ठीक है। और यही ट्रेडिशन है, यही अटेम्प्ट कर रहे हैं कि हमें एक साथ ला पाए ताकि हम एक फंक्शनिंग कर सके एक होल की तरह, ठीक है। अब देखते हैं eight number, it stand to be the site of major social problems, ठीक है। कि इसका मतलब क्या हुआ कि जब सोशल इंस्टीट्यूशन जो है वो फंक्शन नहीं करेगी प्रॉपरली और या तो वो हार्मनी में नहीं होगी विद द सोशल नीड्स, तो उससे क्या होगा कि प्रॉब्लम क्रिएट होगी। जैसे कि मान लीजिए एग्जांपल लेते हैं कि इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन क्यों बनाए, ताकि हमें फूड मिले, एम्प्लॉयमेंट मिले, ठीक है, सप्लाई हो, ठीक है, डिमांड के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन इस काम को करने के लिए फेल कर जाता है तो क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ जाएगा, फेमाइन की कंडीशन आ जाएगी। तो ये क्या हो रहा है कि ये tend to be site of major social problem है अगर ये ढंग से काम ना करे। तो ये थी characteristics ऑफ Social institution. तो अब हमने देख लिया कि सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है, उनकी डेफिनेशन समझ गई, कैरेक्टरिस्टिक्स देख लिया, बेसिक सोशल इंस्टीट्यूशन भी देख लिया। तो मैं अब आशा करता हूँ कि आपको सोशल इंस्टीट्यूशन क्या है ये अब आपको समझ आ गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और मुझे इंकरेज करने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं इस तरह के वीडियो और भी लाता रहूं। तो थैंक यू दोस्तों फॉर वाचिंग दिस वीडियो। चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।